नमस्ते, आज हम बात करेंगे ऐसा एक वेबसाइट के बारे में जिसे आप यूज़ करके कोई भी आपका शेयर एनालाइज कर सकते हैं। तो कोई भी शेयर आपको रिसर्च करने से पहले ये वेबसाइट को आप यूज़ करके आसानी से आपका जो शेयर है उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी तरह से। तो चलिए शुरू करते हैं। जो मैं वेबसाइट के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका नाम है तिजोरी फाइनेंस। जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, मैं ऑलरेडी खोला हुआ हूँ तिजोरी फाइनेंस। उसके बाद यहाँ पे आप कोई भी कंपनी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि मैं सर्च कर रहा हूँ रिलायंस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्री लिखने के बाद यहाँ पे आ गया है आपका रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर। मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ कि ये जो तिजोरी फाइनेंस का आपका एप्लीकेशन है, ये वेबसाइट है, इसका सबसे खासियत है कि ये शेयर आपका कोई भी आपका स्टॉक को डिटेल्स में दिखाता है, कितना परसेंट कहाँ पर इन्वेस्ट है, कितना परसेंट ग्रोथ हो रहा है, नहीं हो रहा है, उसका सोर्स भी आप ढूंढ पाएंगे कि कहाँ से ये इन्फॉर्मेशन लाया गया है। तो ये इसका खूबियाँ है। तो चलिए पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसका market cap, PE ratio, share का प्राइस, सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है। उसके बाद यहाँ पे पॉइंट वाइज वो लोग मेंशन किया है, जैसे कंपनी के बारे में ओवरव्यू, तो यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे लिखा है। कनेक्शन, फाइनेंशियल आपको देखना है तो वो भी यहाँ पे है, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखना है, बेंचमार्किंग क्या क्या है, आपका नॉलेज बेस, सपोज इंडस्ट्री के बारे में रिलायंस इंडस्ट्री का रिलेटेड उसका रिलेटेड कोई भी अदर बिजनेस हो वो कैसा ग्रोथ हो रहा है नहीं हो रहा है, वो आप यहाँ पे मिल जाएगा। तो पहले देखते हैं ओवरव्यू। तो ओवरव्यू के अंदर आप देख पा रहे हैं कहाँ पे कितना मार्केट शेयर है, टेलीकॉम के कितना अंदर है, ओके, यहाँ पे पेट्रोलियम के अंदर कितना है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसके बाद आप रेवेन्यू कहाँ से कहाँ जनरेट होता है, कितना कहाँ से जनरेट होता है वो भी आप देख पा रहे हैं। रिफाइनिंग से कितना परसेंट, पेट्रोकेमिकल से कितना आ रहा है, आपका डिजिटल सर्विस से कितना आ रहा है वो भी आप देख पा रहे हैं। अभी कौन सा कंट्री में कितना सर्विस देता है, rest of the world 45% Reliance supply करता है और इंडिया के अंदर इसका मार्केट शेयर है ऑलमोस्ट 55%, तो वो भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसके बाद नीचे जाएंगे तो कहाँ से जो रिटेल सेक्शन है यहाँ पे देख सकते हैं, उसका भी यहाँ पे डिटेल्स दिया है, कितना अच्छी तरह से मेंटेन किया है, कलरफुली है, तो आप यहाँ पे आपका रिसर्च यहाँ से करके पता कर सकते हैं। प्रॉफिट ब्रेकअप देखिए यहाँ पे कहाँ से कितना परसेंट प्रॉफिट आता है, इसका भी डिटेल्स यहाँ पे मेंटेन किया है। पेट्रोकेमिकल से कितना परसेंट प्रॉफिट आता है, उसके बाद डिजिटल सर्विस से कितना आता है, ओके। और उसके नीचे आप फॉलो करेंगे ना तो यहाँ पे देखिए सोर्स लिखा है, तो इसके ऊपर क्लिक करते ही आपको पता चल जाएगा कि ये इन्फॉर्मेशन जो लिखा है कहाँ से आया हुआ है।
अभी उसका नीचे अब और भी नीचे जाएंगे तो कितना परसेंट आपका कितना शेयर, जैसे ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, कितना सब्सक्राइबर है, इतना देखिए कितना लगातार ग्रो हो रहा है, ये सब इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से इसमें मेंटेन किया है। रेवेन्यू बढ़ रहे हैं, नहीं बढ़ रहे हैं, मोबाइल सब्सक्राइबर कैसे इंप्रूव हो रहे हैं, मंथली डाटा कंजप्शन इंप्रूव हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। तो मैं बोलूँगा कि तिजोरी फाइनेंस एक्चुअली भंडार है इन्फॉर्मेशन का। तो अब इसको अच्छी तरह से अपने पोर्टफोलियो के लिए जब रिसर्च करना होता है तो यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना डिटेल्स में यहाँ पे मेंशन किया है। ये तो हो गया ओवरव्यू। इसके बाद यहाँ पर इसका कनेक्शन, तो इसका डिटेल्स मिल जाएगा आपको, क्या क्या प्रोडक्ट बनाता है, नहीं बनाता है, उसका अंदर का क्या इन्फॉर्मेशन है। आपको कुछ फाइनेंशियल चेक करना जरूर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका रिजल्ट कैसे आया है, नहीं आया है, इम्प्रूव हुआ है, नहीं हो रहा है, इसका शेयर का जो चार्ट है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो नीचे जाएंगे तो एक एक करके आपको सारी चीज़ यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए फाइनेंस के अंदर आप देखेंगे कि इसका जो हाईलाइट पॉइंट है वो भी यहाँ पे मेंशन किया है। इसका आप जो ग्रोथ प्रोस्पेक्टस है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद बैलेंस शीट, पोर्टफोलियो लॉस हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, प्रॉफिट हो रहा है, सब कुछ, टैक्स कितना पे कर रहा है, नेट प्रॉफिट कितना है, कैश फ्लो इसके अंदर कितना है, कैपेक्स कितना कर रहा है, देखिए कितना अच्छी तरह से मेंशन किया है कैपेक्स। हाँ, तो एक फ्री कैश फ्लो कितना है इसके पास, कितना एसेट है, कितना लाइबिलिटीज़ है, बोरोइंग क्या क्या है, पीई रेशियो क्या है, ईबीटा, बहुत कुछ। क्वार्टरली रिजल्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, ईयरली रिजल्ट देख सकते हैं। इसी हिसाब से इसके बाद आपका बेंचमार्किंग में यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो इसका अंदर भी आपका इसका डिटेल्स देख पाएंगे। फाइनेंशियल कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसके ऊपर, जो ग्रुप ऑफ डील होता है उसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। इस हिसाब से शेयर होल्डिंग पैटर्न। उसके बाद जो मैं बताया था नॉलेज बेस, नॉलेज बेस में नॉलेज बेस नॉलेज बेस के अंदर आपका जो कंपनी का एनुअल एक रिपोर्ट आता है, कॉन्फ्रेंस कॉल आता है, जो रिजल्ट का जो एक्चुअल कॉपी है, इन्वेस्टर जो इन्वेस्टर है उसको एक जो प्रेजेंटेशन देता है, सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। उसके नीचे जाएंगे तो दूसरा कंपनी के बारे में देख पाएंगे। उसके बाद एक्स्ट्रा जो एक पॉइंट है वो है रिफाइनिंग सेक्टर। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ना तो इसके अंदर आपका जो बाकी रिफाइनिंग सेक्टर कैसे कर रहा है, कंपनी तो कैसे कर रहे हो तो है ही इसके अंदर, लेकिन जो इंडिया के अंदर और इंडिया के बाहर रिफाइनिंग सेक्टर कैसे काम कर रहा है तो आप वो आपका रिफाइनिंग सेक्टर के अंदर देख पा रहे हैं। तो मैं मैं बताऊंगा कोई भी आपको शेयर लेना है तो पहले आप रिसर्च ज़रूर कीजिए। और रिसर्च करने के लिए सबसे अच्छा जो आपका वेबसाइट है वो तो screener डॉट कॉम है ही। उसके बाद डिटेल्स में आपको इन्फॉर्मेशन लेना है तो तिजोरी फाइनेंस आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you, see you on next video.